सो फर्स्ट राम नेल आर्ट से रिलेटेड जो चीज़ से है मैंने एमेजॉन से एक साथ में इत्ति सारी मंग आई है सो वन बाइवन मैं आपको बताती हूं कि क्या-क्या है मेरे इस में तो जो 1st है वो है पॉली जेल यह मैंने शेल्स का ओर्ड़ किया था और एक और पॉली जेल है इसमें यहें कुछ स्टर्ड जो नियल आटले मेरे हल्प होंगी दिनकी और यहें आर्टेफिशल नेल्स artificial nails है जो मैंने order किये है ताकि nail extension में ये help होंगे ये holding pen और ये stones pick up करने के लिए ये kit आता है पुरा साथ नहीं आता है तो ये वाला एक और इसके अलावा ये poly gel एक होर है ये जो है वो है transparent shade का है और ये है caramel shade तो ये दो poly gel मैंने order किये है और ये है liquid solution जिसमें हम poly gel को अपने हिसाब से extend कर सकते हैं ये है वो glass ये पुरी एक kit में आ जाता है तो मैंने पुरा kit order किया था ये है filer 10180 वाला ये brush ब्रश प्लस spatula दोनों है इसके अंदर तो ये brush है एक साइड से इसके बाद है ये मीनी यूवी लाइट ये जो भी नेल आट जो भी हम करेंगे जेल वागेरा उसको ड्राइ करने के लिए हमें चाहिए होगी तो मैंने स्टार्टिंग में ये order की है प्राक्टस के लिए ठीक लगी मुझे थोड़ी से प्राक्टस हो जाएगी उसके बाद में हम जो बड़ी बली है वह हम ओडर कर लेंगे ये है शेल्स का टॉप कोड और बेस कोड जो मैंने मंगवाया है अधिर है ये जेल पॉलिष जोड़ी मैंने अमेज़ों से ही मंगाई है अराउंंट से कीज़ पॉलिश के अलग तो जियलों को ये जैल पॉलिश मेंने कोच कोभ़िए चैज को सार्टिंग मैं प्राक्टस के लिए वेरें हो जाएगी तो कि मैंने यूट्यूब्य देख़ यह ऐसे कुछ clips होती है जो nail hold करने की काम आती है तो यह clips भी मैंने 10 order कर ली थी यह भी मैंने Amazon से मंगाई है यह कुछ जो tape आती है वो tapes है निल आट्स के लिए तो यह सारी चीज़े जो मैंने मंगाई है सारी-सारी Amazon से मंगाई है and मुझे ये within 2-3 days सारी चीज़ है मिल गई है since prime customer होते हैं उनको जल्दी delivery मिल जाती है जो within 2-3 days मुझे सारी चीज़ है मिल चुकी है so अब मैं first time जो अपना nail extension वाला जो चीज़ है वो करने वाली हूँ तो वो भी हम देखेंगे कि first experience मेरा कैसा होता है जेल पॉलिश आप कैसे यूज़ कर सकते हो कैसे यूज़ करने चाहिए जो bigness है उनके काफे helpful होगी क्योंकि जो problems मुझे आएगी वो ही problem उनको भी आएगी so one by हम by problems और उनके solution हम सब देखते देखते चलेंगे और आपके अगर कुछ problems हो जो आप चाहते हो कि जिसका answer आपको चाहिए हो या कुछ आपको advice देखी हो so please आप comment section में ज़रूर अपनी advice दीजिएगा thank you